हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आई हूँ वो आपका ही रिक्वेस्टेड टॉपिक है। बहुत से लोगों के मैसेजेस मुझे मिलते हैं कि अगर हमने कुछ बैड कर्म किए हैं, कुछ बुरे कर्म किए हैं, तो वो हमें कैसे पता चलेगा और उनकी cleansing कैसे हो सकती है। बहुत से लोग इस बात के लिए बार-बार मैसेज करते हैं, तभी ये वीडियो मैं आप तक आज पहुंचा रही हूं। आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें, ये आपकी बहुत हेल्प कर सकती है Karma cleansing के लिए। कुछ लोग अपनी लाइफ में बहुत सारे दुखों को झेलते हैं, मुश्किलों को झेलते हैं, प्रॉब्लम्स उनकी लाइफ में आती रहती हैं। वो क्यों आती हैं उन्हें भी समझ में नहीं आता, क्योंकि हम समझते हैं कि इस जन्म में तो हम बहुत अच्छे हैं, हमने किसी के साथ कोई बुरा नहीं किया, हमने किसी के साथ कुछ भी ऐसा नहीं किया कि हमें इसका बुरा फल मिले। पर वो हमारे पिछले कर्मों का कोई ना कोई जो फल है वो होता है और हम इसे समझ ही नहीं पाते। पर आज की वीडियो में अगर आपको ऐसा कोई भी प्रॉब्लम महसूस होता है, अगर आपको लगता है कि आपको बिना बात से कष्ट आते हैं, आपकी ज़िंदगी में बिना बात की ब्लॉकेजेस हैं, आपकी ज़िंदगी चलने का नाम नहीं ले रही है, कुछ भी अच्छा होने का नाम नहीं ले रहा है, तो वो ज़रूर आपके कर्म रहे होंगे, वो ज़रूर कुछ ऐसा रहा होगा जो आपकी ब्लॉकेजेस हैं। तो आज हम इस बात के लिए डिस्कस करेंगे और मैं आपको इसके लिए पूरा एक तरीका बताऊंगी कि आप अपने कर्मों को क्लेंस कैसे कर सकते हैं। आज की वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक डिटेल शेयर कर देती हूँ। अगर आप फ्री रीडिंग लेना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि आपकी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस आपको मिल सकें, तो instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सेवन नवंबर को फ्री रीडिंग सेशन रखा जाएगा। सुबह दस बजे का समय है। दस से साढ़े दस बजे तक हम फ्री रीडिंग सेशन रखेंगे, जिसमें आप अपना एक सवाल पूछ सकते हैं। तो अगर आप भी फ्री रीडिंग लेना चाहते हैं, अगर आपकी प्रॉब्लम्स भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं और आप उनका सॉल्यूशन चाहते हैं, तो आप instagram पर मुझे फॉलो कर सकते हो। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जहां पर जाकर आपको फॉलो करना है और आप सात तारीख को दस से साढ़े दस बजे के बीच में अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। देखिए, ये एक फ्री रीडिंग सेशन रहेगा और आधे घंटे का समय है, तो ऐसा ज़रूरी भी नहीं है कि मैं सबके आंसर्स कर सकूं, पर मैं कोशिश करूंगी कि मैं बहुत से लोगों के आंसर कर पाऊं ताकि आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिल पाए। आप लोगों को भी रेडी रहना है और दस बजे आपको आपके सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। तो अगर आपका सवाल मैं उस दिन नहीं भी ले पाई तो आगे भी ये सेशन चलते रहेंगे, इसलिए आप मुझे instagram पे फॉलो कर सकते हैं। मैं ज़रूर आपको कभी ना कभी इसका आंसर ज़रूर करूँगी जो भी आप प्रश्न पूछेंगे। कर्म के बारे में मेरा विश्वास ये है कि कर्म जो है वो एक ऊर्जा को प्रवाहित करता है। अगर हम आज कर्म कर रहे हैं तो वो हमारे जीवन के हर क्षेत्र में, करियर से लेकर रिश्तों से लेकर स्वास्थ्य तक को प्रभावित करते हैं। मान लीजिए कि आप बहुत संघर्ष कर रहे हैं, आप बहुत दर्द में हैं, आप फंसे हुए हैं, तो ऐसे में आपके कर्मों का हिसाब जो आप समझ रहे हैं कि शायद आपने नहीं किया, वहाँ पर कुछ ना कुछ ब्लॉकेज है, वहाँ पर कुछ ना कुछ ऋण आपने इकट्ठा किए हैं।
वहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है। ब्रह्मांड को, आपके कर्म को, आपके अस्तित्व के सभी स्तरों पर संतुलित रखने के लिए डिज़ाइन किया गया है। यानी कि ब्रह्मांड यूनिवर्स जिसे हम कहते हैं, उसका ये एक स्ट्रक्चर है कि वो आपको हर तरफ बैलेंस रखे, हर तरह से बैलेंस रखे। वो आपके रिश्तों में भी बैलेंस लेकर आए, वो आपके जीवन में बैलेंस लेकर आए, आपके स्वास्थ्य में बैलेंस हो, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। और वहाँ पर जहाँ पर बैलेंस नहीं नज़र आता है, वहाँ पर कार्मिक ब्लॉकेजेस होते हैं। आपके कुछ अनसुलझे कर्म, जिन्हें हम कहते हैं कि आपको भी नहीं पता कि ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसे कर्म जो ब्लॉकेजेस क्रिएट करते हैं, जो अनसुलझी कहानियां हैं, या आपके जीवन के अनुभवों और चिंता जैसे पुराने इमोशनल पैटर्न्स को फिर से अट्रैक्ट करने लगती हैं और आपके जीवन में इम्बैलेंस क्रिएट करती हैं। तो ये एक बहुत ही कॉमन प्रोसीजर होता है जब कर्मा की बात की जाती है, क्योंकि आपको हमेशा ऐसा महसूस होगा कि आपके साथ ही ऐसा क्यों होता है, आपके साथ ही ऐसा क्यों होता है, आपने कुछ नहीं किया फिर भी आप इन चीज़ों को क्यों बार-बार देखते हैं, या आपको ये जीवन ऐसी चीज़ों को क्यों दिखाता है। वो इसीलिए दिखाता है क्योंकि कार्मिक ब्लॉकेजेस ऐसे हैं जो फिर से उन्हीं इमोशनल पैटर्न्स को अट्रैक्ट करते हैं जो पहले आपके साथ बीत चुका होता है। हम अपने पुराने कर्मों को जान भी लें तो भी हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि हम अगर ये जान लें कि हमने पुराने समय में, पुराने पास्ट लाइफ में कुछ अच्छे कर्म नहीं किए हैं, तो भी उससे हमें क्या लाभ होगा, उससे हमें क्या फ़ायदा होगा? कोई फ़ायदा नहीं होगा जब तक हम अपने पुराने कर्मों को जानकर उनको क्लेंस करने के बारे में नहीं सोचते, उनको ठीक करने के बारे में नहीं सोचते, उसको ठीक करके हम अपने जीवन में आगे बढ़ने के बारे में नहीं सोचते, जीवन में सफल होने के बारे में नहीं सोचते, क्योंकि यही वो एक चीज़ है जो सफल होने से आपको रोकती है। अपने कर्मों को क्लेंस करने के लिए बहुत से मेथड्स, बहुत सी टेक्निक्स यूज़ की जाती हैं, पर मैं यहाँ पर आज आपको बहुत सिंपल टेक्निक बताने वाली हूँ, क्योंकि बहुत सारे रिचुअल्स जो हैं वो आप लोग नहीं कर पाएंगे। कुछ रिचुअल्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ एक हीलर कर सकता है, कुछ रिचुअल्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ एक कर्मकांडी ब्राह्मण कर सकता है, और कुछ रिचुअल्स ऐसे होते हैं जो आप भी कर सकते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा हीलिंग कोड बताने वाली हूँ कि जो आप अगर यूज़ करते हैं तो आपका कर्मा क्लेंजिंग साथ-साथ होता रहेगा, और इसके साथ-साथ कुछ ऐसी टेक्निक्स भी बताने वाली हूँ जिससे आपका कर्मा क्लेंजिंग होता रहेगा। कर्मा क्लेंजिंग को करना बहुत आसान है, पर हम उस पर कभी वर्क नहीं करते, हम उसके बारे में सोचते ही नहीं। हम सोचते हैं हमारे कर्म खराब हैं, हमारे कर्मों में यही लिखा है, हमारे कर्मों में पिछले जन्म के ऋण हैं जो हम चुका नहीं पाए, वो इस जन्म में हमें चुकाने पड़ेंगे। तो इस तरह की जो थॉट्स हैं ना हमारे मन में, वो हमें परेशान करते रहते हैं और हम सिर्फ और सिर्फ उनको ही सोचते हैं।
अगर हम ये सोचें कि हम अपने कर्मों को ठीक कैसे कर सकते हैं, इस जन्म में ही सही, जो हमने पास्ट में किया वो तो चला गया, वो तो हो चुका, उसकी भरपाई नहीं हो सकती। पर अगर हम इस जन्म के कर्मों को सुधार लेंगे तो वो हमारे आगे के जन्मों के कर्मों में ऐड हो जाएंगे और वहाँ पर क्लेंजिंग भी साथ-साथ शुरू हो जाएगी। तो सबसे पहला स्टेप है डोनेशन। डोनेशन क्यों करना चाहिए? डोनेशन के बारे में बहुत सी बातें आपको सुनने को मिलेंगी। डोनेशन इसलिए करना चाहिए कि जब आप किसी को देते हैं तो आपको अपने कर्मों का हिसाब किताब, जो आपके कार्मिक बॉन्डेजेस बन चुके हैं, जो आपका कर्म बंधन है, उससे छुटकारा पाने का सबसे आसान तरीका है। जब आप किसी को कुछ देते हो तो आप कुछ एक्यूमुलेट करते हो। क्या एक्यूमुलेट करते हो? आप ब्लेसिंग्स लेते हो। आपके पास जब ब्लेसिंग आती हैं तो वो आपके कर्मों में ऐड हो जाती हैं। बहुत सी ब्लेसिंग्स आपको मिलती हैं डोनेशन करने से और बहुत ही अच्छे तरीके से वो मिलती हैं, क्योंकि इसके लिए आपको किसी को पाँव को हाथ लगाना नहीं पड़ता, आपको किसी को ये कहना नहीं पड़ता कि हमें ब्लेस करो। वो ब्लेसिंग्स दिल से निकलती हैं। वो ब्लेसिंग्स उन नीडी लोगों के दिल से निकलेंगी, ज़रूरतमंदों के दिल से निकलेंगी और वो आपके कर्मों में ऐड हो जाएंगी, एक्यूमुलेट कर लेंगे आप उसको अपने अगले जन्मों के लिए। इसलिए आपको डोनेशन ज़रूर करना चाहिए। डोनेशन किसी भी फॉर्म में हो सकता है, पैसों की फॉर्म में, कपड़ों की फॉर्म में, खाने की फॉर्म में, हेल्प की फॉर्म में, जो भी आप करना चाहें किसी के लिए ज़रूर करें। अपनी तरफ से आप कोशिश ज़रूर करें डोनेट करने की, आप किसी को कुछ देने की, ताकि किसी और की मदद हो सके। जब आप किसी को अपने दिल से कुछ देते हो तो वो भाव जो है, वो इमोशन जो है, वो अट्रैक्ट नहीं करता है पुराने कर्मों को, वो रिलीज़ करता है। वो इमोशन आपके अंदर खुशी लेकर आता है, वो आपके पुराने कर्मों के जो ब्लॉकेजेस हैं उनको रिलीज़ करने का काम करता है। जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि बार-बार आप उन्हीं इमोशंस को अट्रैक्ट करते हैं जो पुराने होते हैं और आपके कर्म बंधन होते हैं, पर जब आप डोनेशन देते हो तो वो सब चीज़ें रिलीज़ होने लगती हैं, धीरे-धीरे आपके कर्मों से बाहर निकलने लगती हैं। दूसरी बात हमें करनी है अपने Karma cleansing के लिए, वो है भगवान को ग्रेटिट्यूड करना। बहुत ही सिंपल सा एक शब्द है ग्रेटिट्यूड, पर हम लोग हमेशा जब कार्मिक बंधन से गुजर रहे होते हैं, कार्मिक ऋणों से गुजर रहे होते हैं, तो हम भूल जाते हैं। हम सिर्फ ये कहते हैं कि हमारी किस्मत में ऐसा है, हमारा भाग्य ही ऐसा है, हमारे कर्म ही ऐसे हैं, मैंने बहुत बुरे कर्म किए हैं, मैंने बहुत बुरा किया है, मेरे ऋण बहुत ज़्यादा हैं। कुछ ऐसी नेगेटिव बातें हम सारा दिन करते हैं। हम भगवान का धन्यवाद उन चीज़ों के लिए करना भूल जाते हैं जो उसने हमें दिया है, जो अच्छी चीज़ें उसने हमें दी हैं।
जो अच्छा जीवन उसने हमें दिया है। क्योंकि हर व्यक्ति के जीवन में कुछ ना कुछ दुख सुख चलते रहते हैं। कभी किसी का जीवन पूरी तरह से दुख से भरा हुआ नहीं होता और कभी किसी का जीवन पूरी तरह से सुखी नहीं होता। तो जो जो आपको मिला है उसको ग्रेटिट्यूड करें, भगवान के साथ कनेक्ट होकर उसको महसूस करें, उसकी फ्रीक्वेंसी को ग्रहण करें। जब आप उसकी फ्रीक्वेंसी को ग्रहण करते हैं, जब आप उससे कनेक्ट होते हैं, तब आपको क्या मिलता है? तब आपको मिलता है उसकी फ्रीक्वेंसी, उसकी ऊर्जा, जो आप ग्रहण करके अपने जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। जब आप ईश्वर से कनेक्ट होते हैं तो आपके Karma cleansing अपने आप होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि आपने सब कुछ उसको सौंप दिया, आपने सब कुछ उसको दे दिया, आपने अपने आप को भगवान को सौंप दिया। तो ये एक बहुत ही प्यारा सा तरीका है, बहुत ही आसान तरीका है कि आप कनेक्ट करें। बहुत से लोग सिर्फ भगवान के आगे इसलिए जाते हैं कि तुमने ऐसा मेरे साथ क्यों किया, तुमने ऐसा मेरे मेरे लिए क्यों किया, मेरी ज़िंदगी में इतने दुख क्यों लिखे। तो ये चीज़ें जो हैं वो आपकी ब्लॉकेजेस में ऐड होती रहती हैं। अगर आप ग्रेटिट्यूड करते हो, जो है उसमें संतुष्ट रहते हो, जो है उसमें उसका धन्यवाद देते हो, तो वहाँ पर Karma cleansing शुरू हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट जो अब मैं आपको बताने वाली हूँ वो है एंजल नंबर हीलिंग कोड के बारे में। ये नंबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है अगर आप Karma cleansing करना चाहते हैं, और बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आप इसे ज़रूर यूज़ करें और Karma cleansing में ये भी आपकी बहुत मदद करेगा। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप आगे जो मैंने पहले दो तरीके बताए हैं उनको इस्तेमाल ना करके सिर्फ इस हीलिंग कोड को यूज़ करें। आपको अपनी लाइफ में चेंजेस लाने के लिए सभी तरीकों का इस्तेमाल करना है, तभी पूरी तरह से Karma cleansing हो सकेगी और आप अपने कार्मिक ऋणों से मुक्त हो सकेंगे। इस एंजल नंबर को और हीलिंग नंबर को आप लिख लें। ये नंबर आपको ऐसे इस्तेमाल करना है जैसे मैं अभी आपको बताऊंगी। आपने बोलना है वन फोर, उसके बाद थोड़ा गैप देना है, उसके बाद है सेवन वन ज़ीरो। आपने इस हीलिंग कोड को, इस एंजल नंबर को अपनी बॉडी के लेफ्ट बॉडी पार्ट पर लिखना है। आप इसे लिखें रोज़ और रोज़ाना लिखने पर आप फॉरगिवनेस की एनर्जी को महसूस करें। आप भगवान से माफ़ी मांगें, ईश्वर से माफ़ी मांगें, जो भी आपने पास्ट कर्मा किए हैं आपको उनसे मुक्ति मिले, आपके ऋणों में मुक्ति मिले। तो ऐसी प्रार्थना के साथ आप इसे लिखिए। आपको इसे चैंट भी करना है। आप कितने भी बार, जितनी बार आपका मन करे आप चैंट कर सकते हो, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, पर आप इसे लिखिए ज़रूर। जब आप रोज़ाना इसे लिखेंगे, धीरे-धीरे आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हो उनसे आपको मुक्ति मिलती है और आपका जीवन जो है वो स्मूथ चलने लगता है, परेशानियां दूर होने लगती हैं। तो ये तीनों चीज़ें आप अपना के देखें, कैसे आपके कर्मों में जो भी परेशानियां आपको महसूस होती हैं कैसे आपसे दूर चली जाती हैं।
तो इतने आसान टेक्निक्स के साथ आप भी अपनी Karma cleansing कर सकते हैं। जो लोग बार-बार कमेंट्स में पूछते हैं, आप लोगों के लिए ही ये वीडियो आज मैंने बनाई है। तो बहुत ही सिंपल टेक्निक्स हैं, यूज़ करके देखिए, इस्तेमाल कीजिए और अपने मन को साफ रखने की कोशिश कीजिए। आपकी Karma cleansing अपने आप होनी शुरू हो जाएगी। आज के लिए इतना ही। वीडियो आपको पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ऐसे ही और बहुत से टॉपिक हैं जो आप जानना चाहते हैं। अगर आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजेंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियोस उन टॉपिक के ऊपर भी बताने की कोशिश करूंगी, बनाने की कोशिश करूंगी। आप लोगों का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।